<clears throat> जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अच्छा, कभी ना हम ऐसे भी हुआ करते थे। <laughs> खैर गुज़र गया वो वक्त। अच्छा, बात आपसे ये करनी थी कि कभी भी ना ख़ुद को काबिल नहीं समझना आपने, ठीक है? क्योंकि जिस दिन आप ये समझ जाओगे, मतलब ख़ुद को समझने लग जाओगे कि आप बहुत काबिल हो, मतलब उस दिन आपकी ग्रोथ रुक जाएगी, आप सीखना छोड़ दोगे। बड़े ऐसे लोग होते हैं जो मतलब अना का मसला बना लेते हैं कि मैंने इससे नहीं सीखना या मैंने उससे नहीं सीखना। मैं कभी भी ऐसा नहीं बोलता, मैं हमेशा आपको यही एडवाइस दूंगा, नॉलेज जहाँ से मिल रहा है उसको इकट्ठा करो। ये मत सोचो कि सामने वाला आपसे छोटा है या आपसे बड़ा है, बल्कि ये सोचो कि आपका क्या बेनिफिट है, ठीक है। बड़े ऐसे लोग होते हैं जो सीखने के बाद ना मतलब वो समझने लग जाते हैं कि वो बहुत काबिल हैं और अपनी वो यानी कि उनकी ग्रोथ वहाँ पे रुक जाती है, मतलब वो लर्निंग जो प्रोसेस होता है उनका स्टॉप हो जाता है और उनसे लोग ऑटोमेटिकली आगे निकल जाते हैं। जैसे मैं ही हूँ, ठीक है, एक मैं हूँ, मैं अब यानी कि amazon को सीख चुका हूँ, मैं यहीं पे रुक जाता हूँ कि मैं काबिल हूँ इसमें, जो कि मैं कभी समझता ही नहीं हूँ, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे चीज़ों को सीखता हूँ। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मैं कहता हूँ कि मैं amazon मतलब मैं काब-, बहुत काबिल हूँ, मैं यहाँ पे अपने यानी कि वो जो लर्निंग है ना उसको स्टॉप कर दूंगा, सीखना बंद कर दूंगा। अब क्या होगा, आप में से कोई लोग हैं मेहनत करेंगे, सीखेंगे चीज़ों को डेली बेसिस पे सीखेंगे, बड़ा कुछ उनको नया मिलेगा सीखने का, वो ऑटोमेटिकली मुझसे ऊपर निकल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि मैंने तो खुद को रोक दिया वहाँ पे, मैंने खुद को समझ लिया कि मैं बहुत काबिल हूँ, जो कि सबसे बड़ी गलती है। क्योंकि जब आप ये समझ लोगे ना कि आप बहुत बड़े काबिल हो, काबिल हो तो आप फिर सीखना छोड़ देते हो, मतलब आपकी ग्रोथ जो है ना वो रुक जाती है। तो कभी भी ऐसा नहीं सोचना, क्योंकि मुझसे लोग जब आप बातें करते हो तो मुझे आपकी यानी कि वो जो टॉकिंग स्टाइल होता है ना, वहाँ से ऑटोमेटिकली आइडिया हो जाता है कि आप लोग किस तरह की थिंकिंग रखते हो। कभी भी ये नहीं सोचना, मैं हूँ ना, मैं अभी भी सीखता हूँ, कभी मैंने ये नहीं बोला कोई किसी एक वीडियो में मैंने आपको बोला हो या किसी को मैंने पर्सनली बोला हो कि मैं बहुत ट्रेन हूँ, बहुत मास्टर हूँ इस फील्ड के अंदर, नथिंग। मैं डेली बेसिस में मैं भी चीज़ें सीखता हूँ, इसमें सीखता हूँ, अदर फील्ड में फील्ड में सीखता हूँ, बड़ा कुछ ये नहीं कि देखता रहता हूँ मैं डेली बेसिस पे। फ्री वक्त जो फ़ारग टाइम होता है ना मेरा, वो यही चीज़ होती है, कुछ ना कुछ सीखो, कभी भी नहीं रुकना, क्योंकि काबिल समझने ही नहीं है आपने खुद को, सीखते रहो। और जब आप डेली बेसिस पे सीखते जाओगे ऑटोमेटिकली आपकी ग्रोथ बढ़ती जाएगी और आप अपनी मंजिल की तरफ जाते जाओगे। फुल स्टॉप नहीं लगाना कहीं पे भी, निकलते जाओ, ठीक हो गया। तो नेक्स्ट यानी कि कोशिश किया करें हमेशा पॉजिटिव रहें, क्योंकि नेगेटिव जो यानी कि थिंकिंग है ना, नेगेटिव सोच, वो आपकी ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है, बिलीव करो। और नेगेटिव लोगों से भी दूर रहो। अगर यकीन आपका पुख्ता है ना तो आप मंजिल तक पहुंच जाओगे। अगर आपको खुद पर यकीन है कि आप ये कर जाओगे तो बिलीव करो आपने कर लेना है, ठीक है। तो काबिल नहीं समझना खुद को कभी भी।
अगर काबिल समझोगे, एक तो गरूर आ जाएगा, दूसरे नंबर पे आप रुक जाओगे, वहाँ पे आपकी ग्रोथ ख़त्म हो जाएगी। फिर आप आस्ता आस्ता क्या होगा कि लोग आपसे ऊपर निकलते जाएंगे और आप वहीं के वहीं, और एक वक्त आएगा कि आप बिल्कुल ही यानी कि ज़ीरो पे चले जाओगे। ठीक है, इससे बेहतर है कि सीखो, नई नई चीज़ें सीखो जहाँ से सीखने को मिलती हैं। मत सोचो सामने वाला छोटा है, बड़ा है, कौन है कौन नहीं है। ये सोचो कि आपका क्या बेनिफिट है। क्या आप जिससे सीख रहे हो या जो आप वीडियोस देख रहे हो या आप जिससे बात कर रहे हो, कोई बेनिफिट हो रहा है आपको, आपके नॉलेज में इजाफा हुआ है कि नहीं हुआ, ये चीज़ें आपने देखनी है। ठीक है, बाकी खुश रहा करें, इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाना है। ठीक है, फिर ख्याल रखिएगा अपना, अल्लाह हाफिज़।